Hey guys, welcome back to the channel. इस वीडियो में आज कोई नॉर्मल व्लॉग जैसे मैं बनाता हूँ वो बिल्कुल नहीं रहेगा, लेकिन व्लॉगिंग से रिलेटेड एक खास इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आज हम रिव्यू करने वाले हैं DJI Osmo Pocket 2 को, जो मैं एक साल हो चुका है यूज करते करते। इसका क्या बजट है, लाइक क्या कैमरा स्पेसिफिकेशंस है, क्या एक्स्ट्रा फीचर्स है, क्या ये आज के टाइम पे खरीदना वर्थ it रहेगा, वो सारी इंफॉर्मेशन मैं आज आपको प्रोवाइड करूंगा। और आखिरी में मेरे एक्सपीरियंस को भी शेयर करने वाला हूं, एक साल में मैंने क्या प्रोज एंड कॉन्स नोटिस किए हैं इस कैमरा के बारे में। तो इस वीडियो पे बने रहना आखिरी तक, एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और BEL ICON को ऑल पे सेट कर देना ताकि आप मेरे वीडियोस को कभी भी मिस ना करें। सबसे पहले आप जाके मेरे प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। एक साल में मैंने काफी ज्यादा ट्रैवल किया एंड बहुत सारे प्लेलिस्ट क्रिएट कर चुके हैं जो मैंने शुरुआत में साल के सोचा भी नहीं था, लेकिन I hope कि आपको पसंद आए। एक बार वो प्लेलिस्ट भी जाके आप चेक कर लेना। तो सबसे पहले इस कैमरा के वेट के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। इस कैमरा का वेट जो होगा वो 117 ग्राम्स के आसपास है। एंड ये जो आप देख रहे हो अभी, ये कैमरा का एक केस कवर भी मिलता है ताकि आपका ये जो गिम्बल है इस कैमरा के साथ प्रोटेक्टेड रहेगा। दिखा देता हूं आपको अगर कैमरा, ये देख लीजिए DJI Osmo Pocket 2 है ये, ये ऊपर जो है ये है उसका गिम्बल। गिम्बल को टच मत करना because अगर गिम्बल एक बार खराब हो जाता है तो इसका 50% से भी ज्यादा पैसा गिम्बल पे ही खर्च होगा। मतलब उससे अच्छा कि आप एक नया कैमरा ही खरीद लो। इसलिए एक इसका अगर आप बोलोगे तो ये कैमरा लेने में अगर आप गिम्बल को अच्छे से प्रोटेक्ट करके रख सकते हो, केयर के साथ इसको हैंडल कर सकते हो अच्छे से, तो ही ये कैमरा लेना, वरना आप गोप्रो या फिर कोई फोन कैमरा से व्लॉगिंग कर लो, काफी बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। तो आते हैं ये कैमरा कौन से टाइप के लोगों के लिए ज्यादा सूट करेगा। जो लोग थोड़ा मूवी मेकिंग, फिल्म मेकिंग या फिर बोल सकते हो बहुत सारा सिनेमैटिक शॉट्स लेने की कोशिश करते हैं या फिर व्लॉगिंग करते हैं, ये कैमरा उनके लिए बेस्ट रहेगा। मान लो अगर आप कहीं पे मूवी काइंड का शूट करने जा रहे हो या जहां पे सिनेमैटिक शूट्स रिकॉर्ड करने हैं, आप एक डीएसएलआर लेते हो, उसके साथ आपको एक गिम्बल सेटअप करना पड़ता है ताकि स्टेबिलाईजेशन बना रहे, बहुत सारे शॉट्स लेने, तो ये सारे इक्विपमेंट्स को कैरी करने के लिए आपको एक बड़ा सा बोल सकते हो सूटकेस के तरह उसको कैरी करना पड़ेगा, या फिर कैसे भी कैरी करो, बहुत बड़ा सा चीज कैरी करके आप ट्रैवल करने वाले हो। कहीं पे भी ट्रैवल जा रहे, ट्रैवल करने जा रहे हो, ट्रैवल वीडियोस बना रहे हो, वहां पे कंटेंट शूट कर रहे हो, तो हमेशा अपने साथ एक एक्स्ट्रा बड़ा सा लगेज लेके जाना पड़ेगा जिसमें सिर्फ वही चीजें आएंगी और काफी ज्यादा हैवी भी रहेंगी। लेकिन ये सिर्फ 120 ग्राम के अंदर आपको मिल जाता है गिम्बल, 3 एक्सिस गिम्बल के साथ ये DJI Osmo Pocket 2, जिसमें आप मूवी मेकिंग से लेके व्लॉगिंग हर चीज कर सकते हो। सबसे पहले आ जाते हैं इसके कैमरा पे। 64 मेगापिक्सल कैमरा है इसमें, उसके साथ CMOS का सेंसर प्रोवाइड किया जाता है जो कि नाइट में आपको काफी बढ़िया क्लैरिटी भी देती है। अगर आप मेरे व्लॉग्स को फॉलो करते होगे तो आपको पता होगा कि नाइट मोड में ये कैसा परफॉर्म करती है। अगर आपका इसका प्रॉपर आप बोल सकते हो एक डेमो लाइव देखना है, आप कोई भी मेरे ट्रैवल वीडियोस को चले जाओ और कोई भी ट्रैवल वीडियो को ओपन कर लो, जहां पे मैं कहीं पे ट्रेन में या बस में ट्रैवल ऑफकोर्स नहीं कर रहा हूं, वहां पे मैं यूजुअली फोन से व्लॉगिंग कर लेता हूं। लेकिन अगर मैं कहीं पे स्टे कर रहा हूं, कोई होटल का रिव्यू दे रहा हूं, या फिर कहीं बोल सकते हो हम लोग गाड़ी में घूम रहे हैं कहीं पे, तो उस टाइम पे मैं ये वाला कैमरा जरूर यूज किया हूंगा। एंड पिछले जस्ट इस वीडियो से थोड़ी ही पहले मैंने एवेलेबेटेड टॉप के ऊपर एक तीन चार वीडियोस बनाए हैं, वो जाके चेक कर सकते हो। तो गाड़ी में ट्रैवल करने वक्त जो विंड ब्लास्ट होती है, नॉइज रिडक्शन कैसा काम करता है, ऑडियो क्लैरिटी कैसी है, वो सारे डिटेल्स आपको सारी इंफॉर्मेशन उस वीडियो में मिल जाएंगी। इंफॉर्मेशन से ज्यादा आपको लाइव डिटेल्ड डेमो मिल जाएगा, जहां से आपको पता चल जाएगा ये कैमरा डे लाइट में और नाइट जो लो लाइट होता है वहां पे कैसे परफॉर्म करती है। अब इस कैमरे के साथ है बहुत सारे फीचर्स। अब इतने सारे फीचर्स मुझे थोड़े बहुत याद भी नहीं है, बट मैं यूज तो करता हूँ, जैसे कि स्लोमो हो गया, एच डी आर वीडियो हो गया, नॉर्मल वीडियो हो गया, स्टोरी मोड हो गया, पैनोरमा हो गया, टाइम लैप्स हो गया, बहुत सारी चीजें वो आपको इसी कैमरा के अंदर मिल जाते हैं। फिलहाल के लिए इसको मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो आप देख सकते हो एक बटन है, इसको लॉन्ग प्रेस करोगे, एक बार आपके सामने करके दिखाता हूँ। या ये जो बटन आपको दिख रहा है, ये बटन को अगर आप लॉन्ग प्रेस करोगे, देखो ये पहले गिम्बल अपने आप को स्टेबल करता है एंड उसके साथ ही गिम्बल अभी स्टेबल है एंड कैमरा भी ऑन है। आप देख सकते हो यहाँ पे कैमरा भी ऑन है। ये जो डिस्प्ले आप देख रहे हो ये एक टच स्क्रीन डिस्प्ले है वन इंच का, जिसपे आप बहुत सारे फीचर्स जो भी इसमें लोडेड है एंड फोकस है, आप बोल सकते हो फेस ट्रैकिंग, ये सारी चीज आप इसके अंदर कर सकते हो जो भी मैं आगे बताने जा रहा हूँ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि गिम्बल अभी स्टेबल हो चुका है। यहाँ पे आपको एक मिलता है आ, बोल सकते हो जॉयस्टिक, उसके साथ ही कुछ तीन बटन्स मिलते हैं, उसके क्या क्या यूजेस है मैं अभी आपको बता रहा हूँ। ये जो सबसे पहले जॉयस्टिक है, इसको अगर आप ऊपर की तरफ मूव करते हो आप देख सकते हो कैमरा का जो लेंस है वो मूव कर रहा है। उसी तरह अगर लेफ्ट को राइट को ऐसे मूव करोगे तो ये कैमरा का गिम्बल मूव करता है। मतलब आपको हाथ से या कहीं से भी टच नहीं करना, जैसे गेम खेलते हो उसी तरह जॉयस्टिक को मूव करोगे तो कैमरा का लेंस भी मूव करने लगेगा उसी डायरेक्शन में। ये जो आपको बटन दिख रहा है यहाँ पे, अगर आप इसको करोगे तो इसमें आपको जो फॉलो मोड है, टिल्ट मोड है, गिम्बल के रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन मिलते हैं। जैसे कि अभी मान लो ये है, देखो एफ पी बी है, मुझे नहीं पता आपको ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। जब आप ये फॉलो मोड करते हो तो आप देख सकते हो, अगर मैं कभी भी शॉट लेना चाहूंगा तो ऐसे मूव करता हूं तो मेरे डायरेक्शन के हिसाब से वो गिम्बल जो है स्मूथली उसी डायरेक्शन में मूव करेगा। मान लो मेरा हाथ इधर बहुत ज्यादा स्पीड मूव कर रहा है, फिर जब उठा रहा हूं तो स्लो मूव कर रहा है, तो उस टाइम पे गिम्बल अपना एक प्रॉपर स्पीड सेटअप करता है जिससे वो अच्छे से मूव कर पाए। फिर अगर आप यहाँ पे टिल्ट लॉक करते हो तो ये कंप्लीटली लॉक हो जाएगा एक स्क्रीन पे। मतलब मान लो कि जैसे आप फोन से व्लॉगिंग करते हो बिना गिम्बल का, जैसे आपका हाथ अगर शेक करता है तो वो भी वीडियो भी शेक करने लगेगा, वो सारी चीजें होने वाली है। इसमें वीडियो जरूर शेक नहीं करेगा, लेकिन आप जैसे भी इसको घुमाओगे ये अपने हिसाब से काम नहीं करेगा, ये बस स्टेबलाइजेशन देगा और बिल्कुल एक फोन के कैमरा की तरह काम करने लगेगा। तीसरे पे आते हैं अभी, तीसरे वाले बटन पे, जो कि ये वाला बटन है। अगर आप इसको सिंगल प्रेस करोगे तो अब ये कैमरा मोड में चला गया, जहां से ये फोटोग्राफ्स क्लिक कर सकता है। दूसरी बार क्लिक करोगे तो ये वीडियो मोड में आ जाता है। अगर इसको डबल क्लिक कंटिन्यूअस करोगे तो फिर ये रीसेंटर हो जाता है। मतलब मान लो अभी मैंने कैमरा को ऐसे देख लो, ये ऊपर की तरफ फेस कर रहा है और मैंने इसको डबल क्लिक किया तो फिर ये रीसेंटर हो गया, मतलब स्ट्रेट सेंटर को फिर से फोकस करने लग जाएगा। अब अगर मैं इसको ट्रिपल टैप करूंगा, ट्रिपल टैप पे ये घूम जाएगा। तो ये है इस बटन का फीचर। अब ये जो बटन है ये आपका रिकॉर्डिंग, फोटो या फिर उस सारी जो क्लिक करते हो वो बटन है। सेंसर आप बोल सकते हो ये आपका क्लिक बटन है। उसके साथ आपको साइड में मिल जाता है ये एक, आप बोल सकते हो एसडी कार्ड होल्डर, जहां से आप ये यहाँ पे अगर मैं इसको प्रेस करता हूँ तो ये आपका कार्ड आराम से रिमूव भी हो जाता है, और ऐसे अगर डालूं तो कार्ड का ये इंसर्ट भी हो जाता है और काम करना भी शुरू कर देता है। इसमें सबसे अगर मुझे पूछोगे खास फीचर तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक चीज, ये देखो, ये देख सकते हो यहाँ पे एसडी कार्ड के आसपास आपको एक टाइमिंग लिख रहा है। इसका मतलब है अभी जो मैं शूट कर रहा हूँ 1080 और 16:9 रेशियो में 60 एफपीएस पे, तो ये अप टू 34 मिनट्स और 38 सेकंड्स तक इस स्टोरेज कैपेसिटी को होल्ड कर सकता हूँ। इतना स्टोरेज है कि अभी वो 34 मिनट और 38 सेकंड का वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है इस रिजोल्यूशन में। अगर मैं अभी इसको साइड से आप जाते हो तो आपको ये सारे जो जैसे मैंने कहा था फीचर्स मिल जाते हैं। आपको वीडियो वाले फीचर्स के साइड में बहुत सारी चीजें मिल जाएगा। अगर मैं इसको चेंज करके 4K 60 FPS करता हूं तो अभी आप देख सकते हो इसका टाइम घट चुका है, 23 मिनट्स के आसपास कुछ हो चुका है। अब देख सकते हो जैसे ही आपका क्लैरिटी बढ़ता है, आपका स्टोरेज ज्यादा ऑक्यूपाई होता है, आपको पता चल जाता है कि आप कितना ज्यादा रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि व्लॉगिंग के लिए सबसे बेस्ट। आपको पता चल जाएगा कि अभी कार्ड के स्टोरेज में कितना ज्यादा मैं रिकॉर्ड कर सकता हूं, उस हिसाब से आपको रिकॉर्ड करना है। इस कैमरा के साथ आता है 875 mAh का बैटरी। अभी आप बोलोगे काफी छोटा बैटरी है, बिकॉज हमारे फोन में तो 4000 5000 mAh की बैटरी है, वो तो एक दिन भी नहीं चलता है। लेकिन आपके फोन काफी ज्यादा अदर चीजों में भी इन्वॉल्व रहते हैं, different apps, calls, WhatsApp, Facebook, Instagram, बहुत सारी चीजें रहते हैं। और डिस्प्ले में सबसे ज्यादा बैटरी का यहाँ पे सिर्फ 1 इंच का एक छोटा सा एलसीडी डिस्प्ले है जो कि काफी कम कंज्यूम करता है और गिम्बल कंज्यूम करता है आपके कैमरा के साथ जितना भी बैटरी है। तो आप बोल सकते हो कि मैं अभी जो मैसूर गया था 3 से 4 व्लॉग्स मैंने बनाए हैं उसमें, एंड जब मैं रिटर्न किया यहाँ पे रूम पहुंचा वापस तो अराउंड 40% बैटरी तब भी बचा हुआ था। तो 60% कंजप्शन में मैं अप्रोक्सीमेटली 3 से 4 long videos around 8 to 10 minutes का बना लिया। तो इसके बाद तो आप क्या ही बोलोगे, मतलब इट्स मोर देन एनफ। मतलब आपका एक ट्रिप में आप सिर्फ बीच में एक ही बार चार्ज करोगे, अगर लंबा ट्रिप कर रहे हो, छोटा 2-3 दिन का ट्रिप है तो एक चार्ज में चल जाएगा व्लॉगिंग के वक्त। अभी बहुत सारे फीचर्स मैंने डिस्कस कर लिए इस कैमरा के, लेकिन सबसे जो मेन फीचर है व्लॉगिंग के लिए चाहिए वो है आपका फेस ट्रैकिंग, जो कि मैं अभी लाइव डेमो करके आपको दिखाने वाला हूं। यहाँ पे मैं कैमरा को कर लिया ऑन। जैसे ही आप स्क्रीन पे जाओगे और अपने फेस पे, किसी का भी फेस जिसको आपको फोकस पे रखना है हमेशा, उस पे ऊपर ऐसे डबल टैप कर दोगे। तो जैसे डबल टैप किया, यहाँ पे फेस ट्रैकिंग ऑन दिखा रहा है। मैं ऐसा आपको दिखाऊंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, मैं आपको प्रैक्टिकल यूज करके दिखाता हूँ। शुरुआत में मैंने जैसे दिखाया था, यहाँ पे सारे कंट्रोल्स है एंड बगल में कुछ भी कंट्रोल्स नहीं है, तो मैं आगे कहीं पे भी टच नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ पे आने के बाद डबल टैप करके मैं अपने फेस को लॉक कर देता हूँ फेस ट्रैक के लिए। अब क्या होगा, ये देख सकते हो यहाँ पे मैं अपने फेस को कॉन्स्टेंट रखा हूँ, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे कहीं पे भी मैं साइड ले रहा हूं, आप गिम्बल को देखते रहो, ये अपने आप मूव कर रहा है। मैं कहीं पे भी इसको मूव नहीं कर रहा हूं या चेक भी नहीं कर रहा हूं, लेकिन मेरा फेस हमेशा सेंटर पे रखने की ये पूरी कोशिश कर रहा है और हमेशा सेंटर पे रहता भी है। अभी भी अगर मैं स्क्रीन पे देखूं तो मेरा फेस सेंटर पे ही मिलेगा। अब ये जो फीचर है ये व्लॉगर्स के लिए बेस्ट है, बिकॉज आप कहीं पे भी किसी के साथ बात कर रहे हो या कुछ भी रिकॉर्ड कर रहे हो जहां पे आप चाहते हो कि आपका फेस भी थोड़ा बहुत कैप्चर हो, तो आप अपना फेस ट्रैकिंग ऑन कर लेना और इसको आराम से बिंदास बगल में ऐसे साइड में पकड़े रहना और अपना काम करना, बातचीत करना, जो करना है करना।
बाकी ये आपके फेस को हमेशा सेंटर पे रखेगा और फोकस पे भी रहने देगा, तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी व्लॉगिंग के वक्त। अभी आते हैं मेरे वन ईयर एक्सपीरियंस के बारे में। पिछले साल अक्टूबर के टाइम पे ही जब सेल चला था, फ्लिपकार्ट से मैंने इसको खरीदा था क्रिएटर कॉम्बो किट के साथ, एंड मुझे लगभग थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास ये कुछ पड़ा था। लेकिन अगर आप नॉर्मल कैमरा खरीदोगे आपको 28 से 30,000 मिल जाएंगे सेल के टाइम पे। अभी का टाइम का इसका प्राइस कुछ 36,000 चल रहा है, मतलब आप बोल सकते हो इसका प्राइस बिल्कुल भी डाउन नहीं हुआ है एंड मार्केट पे ये अभी भी चल रहा है। इसका जो वैल्यू है ये बना है बिकॉज जितने सारी चीजें मैंने आपको कहा है इस प्राइस पॉइंट में कोई भी ऑफर नहीं कर सकता। दूसरी बात, पिछले एक साल से मैं इस कैमरा से व्लॉग कर रहा हूं और अगर मुझे पूछोगे तो ऑलरेडी इस वीडियो में मैंने काफी सारे पॉजिटिव फीचर्स इसके ऊपर बता चुके हैं। अब अगर नेगेटिव फीचर के बारे में पूछोगे तो एक ही है, वो है वाटरप्रूफ। लेकिन ये कैमरा भी वाटरप्रूफ है। इसके साथ आपको मिलेगा एक वाटरप्रूफ केस, मतलब कि जो कि आपको एक्सटर्नल से खरीदना पड़ेगा एंड जैसे ही आप उसको यूज करोगे तो इसके एक फीचर मोड पे ही आपको जाना पड़ेगा, जहां पे आपको इसको वाटरप्रूफ मोड ऑन करना पड़ेगा, तो आपका जो गिम्बल का टिल्ट लॉक है वो लॉक हो जाएगा। उसके बाद आप इसको अंडर वाटर भी लेके शूट कर सकते हो। मैंने इसके ऊपर कभी भी ट्रायल नहीं किया है, अगर आप करना चाहो तो बेशक कर सकते हो बिकॉज आपके साथ ये भी एक फीचर एडेड मिलता है। फिलहाल के लिए मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको इसका सेकंड पार्ट चाहिए जहां पे आपको पूछना है कुछ क्वेरीज इस कैमरा रिलेटेड, कुछ कंपैरिजन गोप्रो के साथ, कुछ कंपैरिजन फोन कैमरा के साथ, या आपके कुछ ऐसे डाउट्स है इस कैमरा रिलेटेड जो आप जानना चाहते हो खरीदने से पहले, आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मैं जरूर आपके कमेंट्स को रिप्लाई करूंगा। अगर आपको इस कैमरे के ऊपर एक सेकंड वीडियो भी चाहिए जहां पे मैं ये बताने जाऊंगा कि आपको ये कैमरा लेने से क्या फायदा हो सकता है, आपको ये कैमरा क्यों लेना चाहिए, इस टाइम पे ये कैमरा लेना वर्थ इट है कि नहीं, ये मार्केट में इसके कंपटीटर्स कौन-कौन हैं एंड क्या प्राइस पॉइंट के साथ ये जस्टिस कर रहा है कि नहीं। ऑल्सो बोल सकते हो डेली लाइफ के वक्त ये आप लोग जब व्लॉगिंग करते हो खाली ट्रैवल के वक्त सही रहेगा या घर के अंदर डेली लाइफ में इंडोर्स आउटडोर्स हर चीज का एक डेमो वीडियो भी मैं रिकॉर्ड करके डाल लूंगा सेकंड वीडियो में। तो अगर आपको वो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं बेशक उसके ऊपर भी वीडियो बन के डाल दूंगा। तो फिलहाल के लिए अगर आप मेरे प्लेलिस्ट को नहीं चेक किए हो तो वो जाके चेक करना है, काफी बढ़िया बढ़िया ट्रैवल वीडियोस आए हैं, वो भी ये कमाल के जादुई कैमरा से, डीजे ऑस्मो पॉकेट 2 से, तो आप जाके देख सकते हो। देखो ये कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, ये बस मेरी खुद की फीलिंग है इस कैमरा के लिए, बिकॉज ये कैमरा जो जस्टिस की है ना, मेरे पिछले एक दो वीडियोस देख लो भाई, आकाश राइड कर रहा था, मैं पीछे से व्लॉग बना रहा था, तो मैंने पहले कुछ क्लिप्स लिए फोन के कैमरा से। सेकंड वीडियो के बारे में कमेंट करो, मैं दोनों का रॉ वीडियो डाल दूंगा, आपको पता चल जाएगा हेल एंड हेवन का डिफरेंस रहता है। एक्सटर्नल माइक कहीं पे भी यूज नहीं हुआ है। ऑल्सो दूसरे वीडियो में मैं ये कवर करने वाला हूँ कि इसका माइक कितना अच्छा कैप्चर करता है, नॉइज रिडक्शन कैसे कर सकते हो, और भी डिटेल फीचर के बारे में बताना चाह रहा हूँ। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो हिट द लाइक बटन, नए हो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में या फिर अगले वाले व्लॉग में। ट्रैवल रिलेटेड व्लॉग तो जरूर आने वाला है बहुत जल्द। So till then, be the reason someone smiles today. See you in the next vlog. Bye bye, take care.